हर बार आपने कच्चे केले के चिप्स खाए होंगे, सब्जी खाए होंगे, लेकिन क्या कभी आपने पूड़ी या पराठे की रेसिपी बनाई है कच्चे केले से? नहीं बनाई है तो इस रेसिपी को पूरा देखिए, बिल्कुल ही फूले फूले और क्रिस्पी आप पराठे की रेसिपी या पूड़ी की रेसिपी तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसे कैसे बनाया है बहुत ही शॉर्टकट तरीके से आज मैं उसकी जानकारी देने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करना है और इसमें जितने भी केले हैं आपको जितना भी लेना है आप ले सकते हैं। तो टोटल मैंने 4 से 5 केले लिए हैं। इसी तरह आपको उसी अनुसार आपको आटा भी लेना है। तो ये देखिए, पहले सबसे पहले आपको क्या करना है, केले को अच्छी तरह से डुबो के एक सीटी आने तक आपको अच्छी तरह से पका लेने पड़ेंगे। तो ये लीजिए, काम हो गया हमारे पकाने का। अब पकाने के बाद क्या करना है, इसे निकाल देना है और इसे ठंडा होने के लिए आपको छोड़ देना है थोड़ी। और ठंडा होने के बाद इसे आपको क्या करना है, ऊपर के जितने भी छिलके हैं ना सभी को हटा लेने हैं। आराम से ये छिलके हट जाएंगे। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। केले के जो पूड़ी है वो बिल्कुल ही क्रिस्पी और क्रंची बनाने के लिए अब मैं कुछ तरीके बताने वाली हूँ, जिससे आपके हर बार पूड़ी क्या हो जाएगी, क्रिस्पी बनेगी और बहुत ही कम तेल सोखेगी। तो कैसे सुखाना है अब चलिए वो तरीका बताने वाली हूँ। तो ये देखिए, कद्दूकस कर लिए हैं और लिया है मैंने आटा, और आटे को अभी कुछ चीज़ें और भी ऐड करने वाली हूँ। तो मैंने डाल दिया है थोड़ा सा सूजी, ये देखिए बहुत ही कम मात्रा ली है, और थोड़ा सा मैंने लिए हैं बेसन, इससे स्वाद अच्छा आएगा और सूजी से क्रिस्पी होगी। उसके बाद आपको डालना है अजवाइन और थोड़ा सा मैंने मैदा डाल दिया, मैदा भी बहुत ही कम डाला है। उसके बाद आपको डालने हैं मिर्ची के पाउडर। मिर्ची के पाउडर थोड़े से आपको ज़्यादा ऐड करने पड़ेंगे, तभी इसका जो टेस्ट है ज़्यादा आता है। थोड़े से कलर के लिए मैंने हल्दी को रखा है और हल्दी को भी डाल देना है। उसके बाद आपको थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर बहुत ही कम कम मात्रा में लेने हैं और अच्छी तरह से सभी को डाल देना है स्वाद अनुसार नमक डालने के बाद। और उसके बाद थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहने के लिए, अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी रहने के लिए मैंने तेल डाला है और धनिया पत्ती डाल देने हैं। उसके बाद पानी नहीं ऐड करना है। सबसे पहले आपको केले के जो टुकड़े थे ना, अच्छी तरह से जो कद्दूकस कर लिए हैं उसको आपको आटे में मिक्स करना है, क्योंकि आधे ही पानी से पूरा आटा लगाने वाले हैं। अगर आप ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करेंगे तो आटे क्या हो जाएंगे, बहुत ही जल्दी गीले गीले हो जाएंगे, पूरे गीले हो जाएंगे और पूड़ी बनाने में तकलीफ होगी, ना ही उसके बाद पूड़ी आपकी फूलेगी, ना ही आप अच्छी तरह से बना पाएंगे। इसीलिए आपको हिसाब से पानी डालना है। तो जितना भी केला था मैंने इस्तेमाल कर लिया है। अब क्या करना है, अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखिए, काम आपका बहुत ही ईजी होने वाला है और जो पूड़ी है ना बहुत ही टेस्टी लगती है। आप अचार, मीठे वाले जो अचार होते हैं ना, उसके साथ खाइए या फिर चाय के साथ भी इसका आनंद गर्मा गर्म आप ले सकते हैं। और हाँ, इसी तरह की अगर आपको रेसिपी देखनी है नाश्ते की तो मेरे चैनल में बहुत सारी मैंने रेसिपी डाल रखी है नाश्ते की, अगर नहीं देखी है तो जाके देखिए। और उसकी मैं शॉर्ट वीडियो भी बना के डाल देती हूँ। अगर कभी भी आपको बहुत जल्दी में देखना है तो आराम से 1 मिनट वाले वीडियो चाहिए और आराम से देखिए और तुरंत ही उसे आप बना सकते हैं। तो ये देखिए, अच्छी तरह से मैंने आटे को लगा लिया है और बहुत ही कम समय में ये आटा लग के तैयार हो चुका है। हो सके तो 5 मिनट टाइम है तो आप इसे थोड़ा देर आप छोड़ ही दीजिए। फिर आपको लेने हैं कम मात्रा में तेल और उसके ऊपर से लगा देने। इससे क्या हो जाएगी, बहुत ही सॉफ्ट रहेगी और लंबे समय तक ये इसी तरह बनी रहेगी। और ये देखिए, अच्छी तरह से मैंने तेल को भी ग्रीस कर लिया है और उधर मैंने कढ़ाई भी चढ़ा दी है गैस पर। अब कढ़ाई चढ़ा दी है, अब ये सिंपल पूड़ी के जैसे तो बनेगी नहीं, इसे थोड़ा अलग ट्रिक से बनाना पड़ता है, तभी ये फूली फूली बनती है। तो सबसे पहले फूली फूली कचौड़ी बनाने के लिए आपको क्या करना है, जो कचौड़ी होते हैं ना, पूड़ी बनाते हैं ना, उससे थोड़े से आपको गोले बड़े करने पड़ेंगे। ये थोड़ी सी मोटी पूड़ी बनती है तो आपको ये बात का ध्यान रखना है। तो ये देखिए थोड़े से गोले मैंने बड़े किए हैं और अच्छी तरह से बेलन में इसे प्रेस करके आपको बेल लेना है। तो एक से दो ही गोले आप बना कर रखें, ज़्यादा नहीं बना कर रख सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही जल्दी मुलायम पड़ जाते हैं, क्योंकि केले से हमने ऐड किया है इसीलिए। और ये जो आटा है, आटा बिल्कुल ही फ्लफी हो जाएगा केले के कारण। तो ये देखिए दो से तीन गोले मैंने बना लिए हैं। अब चलिए मैं इसे बेल के दिखाती हूँ। और हाँ, इसी तरह की अगर आप recipe देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में बने रह सकते हैं। और बहुत सारी मैं अगर ये recipe पसंद आती है तो आप एक लाइक अभी कर सकते हैं। तो ये लीजिए मैंने पूड़ी को बना लिया है। अगर आपको थोड़ा सा शेप अगर गड़बड़ लग रहा है तो आप ये भी तरीका मैं बताने वाली हूँ कि ये शेप को कैसे अच्छा से करें। तो आपके पास कटोरी या फिर ग्लास है ना, उससे आप अच्छी तरह से सेट कर सकते हैं। तो आराम से ये भी तरीका है, तुरंत ही बनाएँ और अच्छी तरह से आप इसे शेप मनचाहा दे भी सकते हैं। तो ये देखिए शेप भी हमारे परफेक्टली बन चुके हैं। अब क्या करना है, उधर अच्छी तरह से मैंने तेल को गर्म कर दिया है। तेल गर्म होना बहुत ही ज़रूरी है, अगर ठंडे में डालेंगे तो वो फूल नहीं पाएगी, इसीलिए धुआंधार आपको सबसे पहले तेल गर्म करना है। और ये देखिए तेल गर्म हो चुके हैं, उसके बाद आपको डाल देने हैं। और डालने के बाद हाथ वगैरह कुछ भी नहीं लगाता है, करची वगैरह कुछ भी नहीं लगाना है, इसे थोड़े सा उपको ऊपर आने देना है। ये देखिए पूरी जैसे ही ऊपर आएगी ना, उसके बाद आपको क्या करना है, अगर नहीं आ रही है तो थोड़ा सा प्रेस करना है, थोड़ा सा पूड़ी को दबाना है। उसके बाद ये खुद ब खुद फूल जाएगी और बहुत ही क्रिस्पी वाली हमारी पूड़ी बन के तैयार हो जाएगी। तो ये लीजिए अच्छी तरह से मैंने सेट कर लिया है। तो बस एक साइड मैंने सेका, अब ये दूसरी साइड सेका और दूसरी साइड सेकने के बाद फिर से आपको वही काम करना है, तीसरे साइड भी सेकना है, उसके बाद ही निकालना है। अगर दो साइड करके आप निकालेंगे तो तेल ज़्यादा सोखेंगे, इसीलिए आपको तीन साइड से अच्छी तरह से सेकना है। कोई भी पूड़ी बनाते हैं, किसी तरह की भी पूड़ी बनाते हैं ना, तो ये काम आप ज़रूर करिए। मैंने पूड़ी की भी recipe डाल रखी है, कम तेल में पूड़ी क्रिस्पी वाली कैसे बनाई जाती है वो भी तरीका मेरे चैनल में है, अगर नहीं देखिए तो जाके आप देख सकते हैं, बहुत पहले की मैंने वीडियो डाल रखी है। तो ये देखिए दो से तीन बार सेकने के बाद ये देखिए आपको खुद ही पता चल जाएगी कि इसमें कितनी कम तेल सोखने वाले हैं। तो कैसा लगा आज के हमारे ये केले की पूड़ी का आइडिया, ये हमें आप ज़रूर बताइए। और हाँ, आप चाहे तो इसे पराठे भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए बाय बाय।